हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। और ये जो न्यू चैप्टर का नाम क्या है, Corporate Entities यानी टाइप्स ऑफ कंपनीज। ये चैप्टर पुराने सिलेबस में भी था और न्यू सिलेबस में भी है। पुराने सिलेबस में टाइप्स ऑफ कंपनीज के नाम पे था, नए सिलेबस में Corporate Entities के नाम पे है। ठीक है, और एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये चैप्टर बेटा स्टार्ट करने से पहले आपका इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज का सेक्शन 3 से लेकर 22 जो टॉपिक है, ठीक है, वो हो चुके होने चाहिए। कंपनी लॉज एंड प्रैक्टिस में सेक्शन 3 से लेकर 22 तक इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज का चैप्टर पहले हो चुका होना चाहिए, तब जाके आपने ये चैप्टर स्टार्ट करना है। ठीक है, अदरवाइज आपने इसको डायरेक्टली स्टार्ट नहीं करना। सर ऐसा क्यों कह रहे हैं आप? ऐसा इसलिए कह रहा हूँ बेटा, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जिसका डायरेक्ट लिंक उस चैप्टर से है। जैसे आप पढ़ेंगे इसमें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के बारे में, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के बारे में, सेक्शन 8 कंपनी के बारे में, 1 पर्सन कंपनी के बारे में, ठीक है, इनकॉर्पोरेशन के रिगार्डिंग क्या प्रोसीजर है उसके बारे में। तो बहुत सारे टॉपिक इस चैप्टर में ऐसे हैं जो क्या है कि लिंक्ड है इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज चैप्टर जो है कंपनी लॉ में। ठीक है, सेक्शन 3 से लेकर 22, ठीक है, सारे तो नहीं कवर्ड इस चैप्टर में, सेक्शन 3 से लेकर 22, बट काफ़ी सारे सेक्शंस जो वहाँ से लिंक्ड हैं, ठीक है, इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी में, वो यहाँ पे कवर्ड है बेटा। ठीक है, तो चलिए बेटा चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए बेटा, अब यहाँ पे सबसे पहले क्या है, Corporate Entities जो हैं यानी कंपनीज जो हैं, ठीक है, उसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या है, इसका जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है वो क्या है। इसमें एक तो कंपनीज एक्ट 2013 जो इंपॉर्टेंट सेक्शन सारा तो ऑब्वियसली नहीं होगा, ठीक है, कंपनीज एक्ट 2013 के जो इनकॉर्पोरेट जो कंपनीज से जुड़े हुए सेक्शंस हैं, ठीक है, कुछ एक कंपनीज के साथ जुड़े हुए जो सेक्शंस हैं, जैसे वन पर्सन कंपनी हो गई, ठीक है, उसके अलावा अपना सेक्शन 8 कंपनी हो गई, निधि कंपनी हो गई, प्रोड्यूसर कंपनी हो गई, ठीक है, और इनकॉर्पोरेशन का क्या प्रोसीजर है, उस सबसे टॉपिक इस चैप्टर में जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो चलिए, एक तो कंपनीज एक्ट 2013 के कुछ सेक्शन जुड़े हुए हैं इसमें, इस चैप्टर में अटैच्ड हैं। उसके अलावा क्या है कि कंपनीज इनकॉर्पोरेशन रूल्स 2014 यानी कंपनीज को जो इनकॉर्पोरेशन करवानी है उसके रूल्स क्या हैं वो इस चैप्टर में, ठीक है, दिए हुए हैं। सबसे पहले बेटा है डेफिनेशन ऑफ कंपनी। ठीक है, कंपनी की क्या डेफिनेशन है, मैं पहले फिर इसको फिर रिपीट कर दूं। ये चैप्टर आपने स्टार्ट करने से पहले जो चैप्टर है आपका कंपनी लॉ का इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज का चैप्टर सेक्शन 3 से लेकर 22 वो पहले कवर कर लिया हो, तब जाके आपने चैप्टर ये स्टार्ट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है बेटा, डेफिनेशन ऑफ कंपनी। कंपनी की क्या डेफिनेशन है, ठीक है, ये अगर आपने पढ़ा है कंपनी लॉ तो आपको अच्छे से याद होगा कंपनी की क्या डेफिनेशन है। <coughs> सॉरी, तो कहते हैं कि company means company incorporated under this act और अंडर प्रीवियस कंपनी लॉ। यानी मीन्स यहाँ पे यूज किया हुआ है, इसका मतलब आपको पता ही है कि डेफिनेशन जो है वो रिस्ट्रिक्टेड है। डेफिनेशन क्या है बेटा, रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब मीनिंग यही है, इसके अलावा कोई और मीनिंग नहीं है। ठीक है, तो company means a company incorporated under this act और under any previous company law. तो कंपनी हम उसे ही मानेंगे जिसकी इनकॉर्पोरेशन इस एक्ट के तहत हुई है या प्रीवियस कंपनी लॉ। जैसे कि अब देखिए ये वाला एक्ट कौन सा है, ये एक्ट कौन सा है? कंपनीज एक्ट 2013। इससे पुराने वाला एक्ट कौन सा था आपको पता ही है, कंपनीज एक्ट 1956 था, ठीक है। उससे पहले ऑर्डिनेंस था, ठीक है। फिर कंपनीज एक्ट 1913 था, ठीक है, 1882 हो गया, फिर 1866 हो गया। यानी जो भी कंपनी लॉ है, प्रीवियस कंपनी लॉ, ये सारे क्या हैं? प्रीवियस कंपनी लॉज हैं, ठीक है। मतलब जो भी थे, आप सीधा कहिए जो भी थे, यानी कंपनी हम किसे मानेंगे? वो कंपनी जो इस एक्ट के तहत बनी है, यानी कंपनीज एक्ट 2013 के तहत बनी है, या वो कंपनीज जो इससे पहले जो कंपनीज एक्ट थे हमारे देश में उनके तहत रजिस्टर्ड हुई है। जैसे मान लीजिए आज की तारीख में कंपनी रजिस्टर्ड होती है XYZ limited, XYZ limited, ठीक है। यानी आज की तारीख में कंपनी रजिस्टर्ड होती है, ठीक है, XYZ limited, तो ये कौन से एक्ट के अंडर रजिस्टर्ड होगी? कंपनीज एक्ट 2013 के तहत, ठीक है। और अगर हम बात करें रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की, तो ये कब की कंपनी है? ये 1956 के बाद की है और 2013 के पहले की है, ठीक है। यानी इसकी जो रजिस्ट्रेशन हुई होगी कंपनीज एक्ट 1956 में हुई होगी, तो यानी हम दोनों को ही कंपनी मानेंगे। तो company means company incorporated under this act और अंडर प्रीवियस कंपनी लॉ, यानी कंपनी हम उसे ही मानते हैं जो इस एक्ट के तहत, यानी कंपनीज एक्ट 2013 या सिर्फ पुराने जो कंपनीज एक्ट थे उसके तहत रजिस्टर्ड हुई है। यानी मान लीजिए अब एक कंपनी इंडिया के बाहर रजिस्टर्ड होती है, एक कंपनी की इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर होती है, तो वो क्या है कि वो हम यहाँ पे कंपनी को नहीं बोल सकते, ठीक है। उसे क्या बोलते हैं एक्चुअली बता दूं मैं, सेक्शन 2 क्लोज 11 है उसका, उसे हम बोलते हैं बॉडी कॉर्पोरेट। अगर एक कंपनी की इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर होती है उसे हम क्या बोलते हैं बेटा? Body corporate. और उसके अलावा सेक्शन 2 क्लोज 42 इसी सिलेबस, इसी चैप्टर का पार्ट भी है। अगर एक कंपनी की इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर हुई है, अगर उसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, एक कंपनी की इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर हुई है, उसका अगर प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है तो उसे हम क्या बोलते हैं? फॉरेन कंपनी, ठीक है। मैं रिपीट कर देता हूँ, देखो कंपनी की डेफिनेशन में तो केवल क्या है, वो कंपनी जो इंडिया में इनकॉर्पोरेट होंगी इंडियन कंपनीज एक्ट के तहत, उसे हम क्या मानेंगे? कंपनी मानेंगे। उसके अलावा मान लीजिए कोई कंपनी इंडिया के बाहर बनी है, उसे सीधा सीधा कहते हैं, क्या बोलेंगे? Body corporate. Section 2 clause 11 में बता रखा है, क्या बोलते हैं? बॉडी कॉर्पोरेट या कॉर्पोरेशन। हम क्या बोलते हैं बेटा? बॉडी कॉर्पोरेट या क्या बोलते हैं? कॉर्पोरेशन। नेक्स्ट बात यह आती है कि अगर मान लीजिए एक कंपनी की इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर हुई है और उसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, उसका प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ है? इंडिया में, उसे हम बेटा क्या बोलते हैं? Foreign company. उसे हम क्या बोलते हैं? Foreign company. तो याद रखिए कोई कंपनी इंडिया में बनेगी, इनकॉर्पोरेट होगी, उसे सेक्शन 2 क्लोज 20 के तहत, सेक्शन 2 क्लोज 20 में क्या बोलेंगे? कंपनी। और सेक्शन 2 क्लोज 11 में, ठीक है, वो बॉडी कॉर्पोरेट है ही है, क्योंकि सेक्शन 9 साफ साफ बोलता है ठीक है, सेक्शन 9 साफ साफ बोलता है कि जब एक कंपनी इनकॉर्पोरेट हो जाती है under this act, that becomes a body corporate. Body corporate का मतलब आपको पता ही है, सेपरेट लीगल एंटिटी है, कंपनी की परपेचुअल सक्सेशन है, company can hold property in its own name, ठीक है, company can acquire the properties, dispose of the property in its own name, company can sue and be sued in its own name. ठीक है, मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि जब ये चैप्टर स्टार्ट करना है, आपका कंपनी लॉ का पहले जो चैप्टर है इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी सेक्शन 3 से 22 कवर हो चुका हो। अगर आप वो करके इस चैप्टर को अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको बहुत मजा आएगा पढ़ने में, क्योंकि आपका वो तो हो ही चुका है, साथ में इसमें जो हेल्प बहुत मिलेगी और सबसे अच्छी चीज़ है कि कंसेप्चुअल क्लैरिटी आएगी, बहुत ज़्यादा आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी आएगी साथ में। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपको क्लियर हो गया कि कंपनी हम उसे ही मानेंगे जो अंडर कंपनीज एक्ट 2013 या प्रीवियस कंपनी लॉ के तहत बनी है। ठीक है, it means under the Companies Act 2013 only those companies are considered which have been <coughs> registered under the Indian Companies Act, that mean Companies Act 2013 या अंडर प्रीवियस कंपनी लॉ। तो कंपनी हम उसे ही मानेंगे जो इस एक्ट के तहत या प्रीवियस कंपनी लॉ के तहत बनी है। ठीक है, ये क्लियर है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम बेसिक करेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंपनी पे। वन सेकेंड, क्या है बेटा basic characteristics of company? Company के बेसिक करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? कंपनी एक इनकॉर्पोरेटेड एसोसिएशन है, रजिस्टर्ड एसोसिएशन है। मतलब कंपनी तब तक एग्जिस्टेंस में नहीं आती जब तक इसकी इनकॉर्पोरेशन नहीं हो जाती। कंपनी जब तक इनकॉर्पोरेट नहीं होती तब तक एग्जिस्टेंस में नहीं आएगी। जैसे पार्टनरशिप होती है, आप रजिस्ट्रेशन करवाओ ना करवाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जैसे ही आपका एग्रीमेंट हो जाता है पार्टनरशिप का कि आप पार्टनरशिप बनाना चाहते हो तो पार्टनरशिप कम्स इनटू एग्जिस्टेंस। जैसे HUF होती है, Hindu undivided family, comes into existence by status. Partnership होती है, comes into existence by agreement. Company जो होती है बेटा वो comes into existence by incorporation, ठीक है, बाय लीगल स्टेटस। ठीक है, लीगल मतलब आप कह सकते हैं ऑपरेशन ऑफ लॉ। ठीक है, company comes into existence by operation of law, यानी आप लॉ के तहत कंपनी की इनकॉर्पोरेशन करवाएंगे तब जाके कंपनी क्या है, कम्स इनटू एग्जिस्टेंस। ठीक है, <coughs> चलिए, तो ये क्लियर हो गया। A company is formed and registered by complying with the prescribed formalities under the Companies Act. तो कंपनी जो फॉर्म्ड होती है, रजिस्टर्ड होती है, वो कंप्लाई करती है formalities prescribed under the Companies Act. मैं आपकी नॉलेज आपको रिमाइंड करवा दूं, रिकॉल करवाऊं कैसे था। देखो यहाँ पे दो तरह की कंपनीज हैं, एक है प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज, एक बेटा क्या है प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज है, और दूसरी क्या है नॉन प्रॉफिट मेकिंग, जहाँ पे पैसा कमाना मकसद नहीं है, नॉन प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज।
ठीक है, देखो जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज हैं उनकी इनकॉर्पोरेशन तो कहाँ होती है? Under section 7। जो कंपनीज क्या है प्रॉफिट मेकिंग है, उनकी इनकॉर्पोरेशन कौन से सेक्शन के तहत होती है? सेक्शन 7। तो सेक्शन 7 का प्रोसीजर फॉलो करके आप कंपनी बना सकते हो जो जिसका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना है। और नॉन प्रॉफिट क्या है कि जो जैसे चैरिटी के लिए, रिलीजन को प्रमोट करने के लिए, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए जैसे बनाई जाती हैं कंपनीज, वो क्या है? नॉन प्रॉफिट कंपनीज है। इनकी जो इनकॉर्पोरेशन है, रजिस्ट्रेशन है, वो होती है सेक्शन 8 में। यहाँ पे गवर्नमेंट क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है, लाइसेंस देती है, तो लाइसेंस्ड कंपनी भी बोल देते हैं इन्हें। ठीक है, ये याद रखना। तो कंपनीज जो है कहते हैं कि comes into existence only after complying with the formalities of Companies Act. ठीक है, it means company does not come to existence without being registered. तो वही हम बात कर रहे हैं, जब तक इनकॉर्पोरेशन नहीं होगी by complying with the procedure of company law, it can not come into existence. Next है सेपरेट लीगल एंटिटी। ये क्या होता है सर? सेपरेट लीगल एंटिटी क्या है कि कंपनी अलग है, कंपनी अलग है और मेंबर्स अलग है। कंपनी अलग है, मेंबर्स अलग है। कंपनी मेंबर्स के काम के लिए, मेंबर्स कंपनी के कामों के लिए लायबल नहीं होते। ठीक है, मेंबर की जो लिबिलिटी है वो लिमिटेड है, उनकी जो लिबिलिटी है, ठीक है, वो कितनी है, जितना उनके पास शेयर्स है। ठीक है, जो शेयर्स है उनके पास उसमें जो अनपेड कैपिटल है उतनी उनकी लिबिलिटी है। Let us suppose मेरे पास 10 रुपये का एक शेयर है, 8 मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, तो मेरी लिबिलिटी कितनी रह जाएगी बेटा? 2 रुपये। ठीक है, इस तरीके से। तो ये क्या हो गया? सेपरेट लीगल एंटिटी है। Company is an artificial person in the eyes of law and it is distinct from its member. Company क्या है? एक आर्टिफिशियल पर्सन है। ठीक है, देखो हम क्या है, हम नेचुरल पर्सन हैं, we are natural person, we can walk, talk, breathe, we can do everything what a natural person can do, because we are itself natural persons. ठीक है, अब देखिए कंपनी जो है ये कोई नेचुरल पर्सन तो है नहीं, न सांस ले सकती है, न शादी कर सकती है, न बच्चे पैदा कर सकती है, न चल सकती है, न बोल सकती है। ठीक है, तो ये केवल एक in the eyes of law क्या एग्जिस्ट करती है। कंपनी क्या है, in the eyes of law exist करती है। ये जस्ट क्या है कि एक आर्टिफिशियल पर्सन है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है जो एग्जिस्ट करती है in the eyes of law. ठीक है, तो ये बिल्कुल मेंबर से अलग है, मेंबर अलग है, कंपनी अलग है, कंपनी अलग है, मेंबर अलग है। ठीक है, नेक्स्ट है सेपरेट प्रॉपर्टी। अब सेपरेट प्रॉपर्टी में क्या है, कंपनी की प्रॉपर्टी अलग है। कंपनी जो भी प्रॉपर्टी एक्वायर करेगी वो अपने नाम पे एक्वायर करेगी। अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखना, let us suppose एक मेंबर है कंपनी का, एक प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, let us suppose एक प्राइवेट कंपनी है, एक प्राइवेट कंपनी है, उसके मेंबर के पास कितने शेयर्स हैं? सॉरी, 99.99% शेयर्स हैं। मिस्टर ए मेंबर है, दूसरा बी है, बी के पास कितने शेयर हैं? 0.01% शेयर है। अब मेंबर ए के पास 99.99% शेयर्स है। अब इसने क्या सोचा कि यार सारे शेयर्स तो ऑलमोस्ट मेरे पास ही हैं, तो कंपनी की जो एसेट्स थी, की जो एसेट्स थी उसकी जो इंश्योरेंस है वो अपने नाम पे करवा ली। कंपनी की एसेट्स की इंश्योरेंस क्या करवा ली, अपने नाम पे करवा ली बेटा। अब कल को क्या हुआ कि ये स्टॉक डिस्ट्रॉय हो गया, आग लग गई, फायर, ठीक है, डिस्ट्रॉय हो गया। अब ये मिस्टर ए क्लेम मांग रहा है इंश्योरेंस कंपनी से, तो इंश्योरेंस कंपनी ने क्या किया, क्लेम रिजेक्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि कहते हैं कि ये कंपनी की एसेट थी और कंपनी का इसमें इंश्योरेबल इंटरेस्ट था, कंपनी का इसमें इंश्योरेबल इंटरेस्ट था, तो कंपनी को ही क्या करवानी चाहिए थी, इंश्योरेंस करवानी चाहिए थी अपने नाम पे। ठीक है, आपने कंपनी की एसेट की इंश्योरेंस अपने नाम पे करवा ली, आपको कैसे क्लेम दे दिया जाए? तो कंपनी ने इस केस पे क्लेम रिजेक्ट कर दिया। तो याद रखिएगा, कंपनी की एसेट्स अलग हैं, मेंबर्स की एसेट्स अलग हैं। अगर मेंबर कंपनी की एसेट्स की इंश्योरेंस अपने नाम पे करवाएगा तो इंश्योरेंस कंपनी इस क्लेम को रिजेक्ट कर देगी। क्यों? क्योंकि मेंबर का इसमें कोई इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं होता। ठीक है जी, चलिए बेटा नेक्स्ट है capacity to sue and be sued. अब देखो कंपनी कल को केस करेगी, जैसे ABC limited company है तो कंपनी केस करेगी यहाँ भी अपने नाम पे, यहाँ भी केस किया है किसने, ABC limited company ने किया है इस तरीके से। और कोई बंदा केस करेगा कंपनी के खिलाफ तो ABC limited के खिलाफ करेगा, ना कि उसके मेंबर्स के खिलाफ, डायरेक्टर्स के खिलाफ। ठीक है ना। नेक्स्ट है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स। अब देखो ट्रांसफरेबिलिटी जो है डिपेंड्स करती है टाइप्स ऑफ कंपनी पे। ट्रांसफरेबिलिटी जो है बेटा डिपेंड करती है किस पे, टाइप्स ऑफ कंपनी पे। कंपनी की टाइप क्या है। अगर देखो कंपनी की जो टाइप है, ठीक है, वो क्या है, अगर प्राइवेट कंपनी है, अगर कंपनी क्या है बेटा, प्राइवेट कंपनी है, तो प्राइवेट कंपनी में क्या होते हैं आपको पता है कि जो शेयर्स हैं, ये सेक्शन 2 क्लोज 68 है, प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन जो पढ़नी है इस चैप्टर में, तो साफ साफ बोलते हैं कि जो प्राइवेट कंपनी के शेयर्स हैं वो क्या है, restrictions on transferability of shares है। क्या है बेटा, रिस्ट्रिक्शंस है on transferability of shares. Restrictions किस पे हैं, ऑन ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स पे। ठीक है, और जो पब्लिक कंपनी है, ठीक है, पब्लिक कंपनी जो होती है उसके जो शेयर्स हैं वो क्या है, फ्रीली ट्रांसफरेबल। ठीक है, शेयर्स जो होते हैं वो क्या होता है बेटा, फ्रीली, ठीक है, ट्रांसफरेबल। तो प्राइवेट कंपनी के जो शेयर्स हैं उसके शेयर ट्रांसफर किए जा सकते हैं, बट रिस्ट्रिक्शंस हैं, ठीक है, सब्जेक्ट टू रिस्ट्रिक्शंस ट्रांसफर किए जा सकते हैं। बट पब्लिक कंपनी के जो शेयर्स होते हैं बेटा वो क्या है, फ्रीली ट्रांसफरेबल है, जिसको मर्जी ट्रांसफर करो, जो मर्जी ट्रांसफर करो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये क्लियर हो गया आपको। The shares of public company freely transferable, private company के क्या है, ट्रांसफरेबल है, subject to certain restrictions. Next है परपेचुअल सक्सेशन। ये क्या होता है सर, परपेचुअल सक्सेशन क्या होता है, मेंबर्स आएंगे जाएंगे बट कंपनी की जो कंटिन्यूटी है, एग्जिस्टेंस है, उसको अफेक्ट नहीं होता।
ठीक है, यानी कि मेंबर्स का आना जाना कंपनी की कॉन्टिन्यूटी को अफेक्ट नहीं करता। जैसे प्रोप्राइटरशिप में क्या होता है, एक इंडिविजुअल प्रोप्राइटर है, उसकी डेथ हो जाती है, फर्म बंद हो जाती है, प्रोप्राइटरशिप कंसर्न बंद हो जाती है। पार्टनरशिप फर्म में भी यही होता है, एक पार्टनर दो पार्टनर्स है, एक की डेथ होगी, फर्म बंद, ठीक है। बट कंपनी में ऐसा नहीं है, कंपनी में मेंबर का आना जाना लगा रहता है, बट उनका आना जाना कंपनी की जो कॉन्टिन्यूटी है उसको अफेक्ट नहीं करता, ठीक है ना। तो क्या बोलते हैं, members may come and go but the company goes on forever. Members आएंगे जाएंगे बट कंपनी चलती रहेगी। डेथ है, insolvency etcetera of member does not affect the continuity of the company, ठीक है। मेंबर की डेथ या उनका इंसॉल्वेंसी कंपनी की कंटिन्यूटी को अफेक्ट नहीं करती। Thus the life of a company does not depend upon the life of its members. तो मेंबर की जो लाइफ है उनका, ठीक है, उनकी जो लाइफ है वो अफेक्ट नहीं करती कंपनी की लाइफ को। तो कंपनी अलग से चलती है, कंपनी बनती भी as per the provisions of law है, यानी इनकॉर्पोरेशन भी कैसे है, जो बर्थ है कंपनी का यानी इनकॉर्पोरेशन वो भी क्या है as per the provisions of law है, और कंपनी की जो डेथ है वो भी क्या है as per the provisions of law ही है। तो कंपनी जो है एग्जिस्टेंस में और वाइंडिंग अप होना, उसका डिसोल्यूशन होना, वो दोनों ही क्या है बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ। तो लॉ के तहत ही कंपनी बनेगी, लॉ के तहत ही कंपनी खत्म होगी, ठीक है। चलिए, a company never dies but it dies on dissolution, ठीक है। नेक्स्ट है कॉमन सील। देखो जैसे हम हैं, हमारे पास अपने हाथ पैर हैं, ठीक है, जैसे हमें कोई डॉक्यूमेंट साइन करना है तो हम अपने हाथ से कर सकते हैं, ठीक है, लिम्स है हमारे पास। अब दूसरी बात आती है कि जैसे कंपनी है, कंपनी के पास कोई टूल तो है नहीं जिससे कोई डॉक्यूमेंट साइन किया जाए, तो कंपनी को कहते हैं कि टूल प्रोवाइड किया गया है कॉमन सील। पहले ये मैंडेटरी थी, जब कंपनीज एक्ट 2013 आया उस समय ये कॉमन सील होना कंपनी के पास मैंडेटरी था, लाजमी था, ठीक है। But after the Companies Amendment Act 2015 common seal को बना दिया गया optional. Company may or may not have common seal, company may or may not have common seal, ठीक है। कंपनी लॉ का जो चैप्टर फर्स्ट है बेसिक्स ऑफ कंपनी लॉ, वहाँ बताया हुआ है मैंने कि कॉमन सील जो है वो ऑप्शनल है। अब एक चीज़ याद रखना कि जहाँ पे कॉमन सील ऑप्शनल है, ठीक है, बट लिखा है लॉ में कि आपने कॉमन सील अफिक्स करनी है, तो कॉमन सील है तो अफिक्स कर दो। जहाँ पे कंपनी लॉ में लिखा है बेटा कॉमन सील अफिक्स करनी है, तो कॉमन सील है तो अफिक्स कर दो। अगर कॉमन सील नहीं है तो जैसा उस प्रोविजन में बोला गया वैसे करो। जैसे एग्जाम्पल है section 22 of Companies Act, section 46। 22 में क्या बात की गई है बेटा, पावर ऑफ अटॉर्नी की। यहाँ बात की गई है पावर ऑफ अटॉर्नी की। पावर ऑफ अटॉर्नी में क्या होता है कि कंपनी किसी के नाम पे पावर ऑफ अटॉर्नी करना चाहती है, यानी किसी चीज़ की पावर देना चाहती है, डेलीगेट करना चाहती है, special power of attorney या जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी के तौर पे, ठीक है। तो उस केस में बेटा क्या होता है, पावर ऑफ अटॉर्नी अगर कंपनी किसी के नाम पे करना चाहती है तो कहते हैं कि सेक्शन 22 में लिखा है कि कॉमन सील अफिक्स करनी है अगर है तो, नहीं है तो एक डायरेक्टर एक company secretary साइन करेगा पावर ऑफ अटॉर्नी पे। अगर company secretary नहीं है तो दो डायरेक्टर साइन करेंगे, ठीक है, अगर कंपनी लॉ के वो चैप्टर किए हैं आपने स्टार्टिंग वाला बेसिक्स तो आपको याद होगा, अदरवाइज कोई बात नहीं, आप समझ लो। तो सेक्शन 22 में क्या लिखा है, ठीक है, ये कंपनी लॉ की बात है कि अगर पावर ऑफ अटॉर्नी है, पावर ऑफ अटॉर्नी पे साइन करने हैं, ठीक है, कॉमन सील है तो फिक्स कर दो, नहीं है तो एक डायरेक्टर एक CS यानी company secretary साइन करेगा, company secretary नहीं है तो दो डायरेक्टर साइन करेंगे। सिमिलरली सेक्शन 46 है, कंपनी ने कहते हैं कि अगर शेयर सर्टिफिकेट इशू करना है, कंपनी ने क्या है बेटा, अगर शेयर सर्टिफिकेट इशू करना है, कंपनी ने अगर शेयर सर्टिफिकेट इशू करना है तो वहाँ पे भी ऐसा ही है, अगर कॉमन सील है तो अफिक्स कर दो, नहीं है तो एक डायरेक्टर एक CS sign करेगा, CS नहीं तो दो डायरेक्टर साइन करेंगे। ठीक है जी, चलिए तो क्लियर हो गया कि कॉमन सील जो एक ऑफिशियल सिग्नेचर है कंपनी का, but under the companies act 2013 यानी अमेंडमेंट आई थी 2015 में, उसके बाद कॉमन सील को क्या बना दिया गया बेटा, ऑप्शनल। तो कॉमन सील हो ना हो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। कल को पूछा जाता है आपसे, ठीक है, कि क्वेश्चन में कि क्या कॉमन सील मैंडेटरी है, आपने कहना बिल्कुल मैंडेटरी नहीं है, ये ऑप्शनल है। ठीक है, इसका मैंने आगे जवाब भी दे दिया कि जहाँ पे लिखा हुआ है कॉमन सील लगानी है, है तो लगा दो, नहीं तो फिर जो उस प्रोविजन में कहा गया होगा कि यहाँ भी डायरेक्टर प्लस CS sign कर दें, CS नहीं तो दो डायरेक्टर साइन कर दें, तो वैसा कर दो तो भी चल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है लिमिटेड लायबिलिटी। अब ये जो टॉपिक है आगे जाके बहुत डिटेल में है। ठीक है, लिमिटेड लायबिलिटी कैसे है, देखो कंपनी की टाइप पर डिपेंड करेगा। कंपनी अगर लिमिटेड बाय शेयर्स है, कंपनी क्या है, अगर लिमिटेड बाय शेयर्स है तो मेंबर की लायबिलिटी कितनी होती है, अनपेड शेयर्स जितने हैं, अनपेड कैपिटल है जो। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी थी, 10 रुपये का मेरे पास शेयर्स है, मैं 8 रुपये दे चुका हूँ, तो मेरी लायबिलिटी कितनी रहेगी, 2 रुपये केवल, जो मेरा अनपेड कैपिटल है ऑन that shares. ठीक है, अगर कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है, अगर बेटा क्या है, कंपनी अगर लिमिटेड बाय गारंटी है तो मेरी जो लायबिलिटी है वो कितनी है, जितनी मैंने गारंटी दे रखी है। अगर कंपनी क्या है बेटा, लिमिटेड बाय गारंटी है, लिमिटेड बाय गारंटी है, तो मेरी लायबिलिटी कितनी है मैक्सिमम, जितनी मैंने गारंटी दे रखी है। और ये गारंटी के अमाउंट का मंगवाई जा सकती है, ये गारंटी की अमाउंट याद रखिएगा मंगवाई जा सकती है केवल only at the time of winding up. ठीक है, कंपनी ये पैसे गारंटी वाले कब मंगवा सकती है, only at the time of winding up. ठीक है, The liability of member is limited to the extent of amount taken as guarantee to be paid up by in the event of winding up. ये आगे जाके बहुत डिटेल में है, क्योंकि मेमोरेंडम की जब लायबिलिटी क्लोज पढ़ेंगे हम, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में सेक्शन 4 में लायबिलिटी क्लोज पढ़ेंगे, ये टॉपिक बहुत डिटेल में आने वाला आगे जाके। नेक्स्ट है डॉक्ट्रिन ऑफ अल्टर ईगो। देखो ये है क्या, तो बोलते हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं एक तरह का, याद रखिएगा रिलेवेंट है, तो बोलते क्या है, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल। ये कोई एक्स्ट्रा कुछ नहीं है, जैसे कहते हैं कि देखो कंपनी बनाई गई, कंपनी क्या एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, कंपनी मेंबर्स के कामों के लिए लायबल नहीं है और मेंबर्स कंपनी के कामों के लिए लायबल नहीं है। तो मान लो कंपनी को बहुत सारे लॉसेज हो जाते हैं तो मेंबर की लायबिलिटी तो उतनी है, ठीक है, जैसे अनकॉल्ड कैपिटल, अनपेड कैपिटल तक है, अगर लिमिटेड बाय गारंटी है तो गारंटी तक है, ठीक है। बट जहाँ पे मान लीजिए कंपनी बनाने का मकसद ही क्या था, किसी को धोखा देने का, जहाँ पे कंपनी बनाई किसके काम के लिए गई है, फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी के लिए बनाई गई है, या टैक्स की चोरी के लिए बनाई गई है, या किसी वेलफेयर लेजिस्लेशन से बचने के लिए बनाई गई है, यानी इलीगल काम के लिए बनाई गई है, तो वहाँ पे कंपनी का जो सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट है उसको डिसरिगार्ड कर सकता है कोर्ट, ठीक है, सॉरी। तो कोर्ट क्या करेगा, कंपनी का जो सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट है, जो कॉर्पोरेट वेल है, उसको डिसरिगार्ड कर देगा और कहेगा कोर्ट की जो मेंबर्स हैं यही लायबल है for the debts of company. तो मेंबर ही कंपनी, कंपनी ही मेंबर है। वैसे क्या होता है, सेपरेट लीगल एंटिटी है, कंपनी अलग, मेंबर अलग, मेंबर अलग, कंपनी अलग, तो मेंबर्स जो है वो कंपनी के कामों के लिए लायबल नहीं होते। बट जहाँ पे कंपनी बनाई किस काम के लिए गई है मेंबर्स के द्वारा, टैक्स की चोरी करने के लिए, लोगों को धोखा देने के लिए, ठीक है, वेलफेयर ऑब्लिगेशन से बचने के लिए, या किसी एनिमी करेक्टर की, एनिमी कंपनी कंट्री के साथ, एनिमी कंट्री के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, फ़ायदा पहुंचाने के लिए, ऐसे केसेस में जो कॉर्पोरेट वेल है, पर्दा है जो, ठीक है, मेंबर्स और कंपनी के बीच में, उसको लिफ्ट किया जा सकता है और कहा जा सकता है कि कंपनी के पीछे छुपे हुए जो लोग हैं, मेंबर्स हैं, वही बेटा क्या होंगे, पर्सनली लायबल होंगे, वही लोग क्या होंगे, पर्सनली लायबल होंगे, ठीक है जी। चलिए, कहते हैं it is used by the courts to ignore the status of shareholders, officers and directors of a company in reference to their liability in their respective capacity so that they may be held personally liable for their actions when they have acted fraudulently or unjustly. तो कहते हैं कि देखो यहाँ पे क्या कर रहा है कोर्ट, जो एक स्टेटस है शेयर होल्डर्स का, ऑफिसर्स का, डायरेक्टर्स का, in reference to the liability in the respective capacity, यहाँ भी ये डायरेक्टर है इसकी लिबिलिटी तो इतनी की है, ये शेयर होल्डर है इसकी लिबिलिटी तो इतनी की है, ये ऑफिसर है इसकी लिबिलिटी तो इतनी की है, कंपनी अलग है, ये अलग है सब, ठीक है। बट जहाँ पे ये कंपनी बनाई किस काम के लिए गई है, धोखा देने के लिए, फ्रॉडुलेंट काम करने के लिए, गलत काम करने के लिए, तो उस केसेस में कोर्ट जो है इग्नोर कर सकता है स्टेटस, जो स्टेटस है शेयर होल्डर्स का, कंपनी का, जो भी है, सबको इग्नोर कर देगा और कहेगा कोर्ट कि ये जो लोग हैं ये पर्सनली लायबल हो जाएंगे for the acts of the company, ठीक है। केस था Leonard's Carrying Company Limited versus Asiatic Petroleum Company Limited, Viscount Haldane जज जो थे, propounded the alter ego theory and distinguished it from vicarious liability. Vicarious liability क्या होती है कि liability for act done by other party, काम आपने किया लायबल मैं हो जाता हूँ। जैसे एजेंट होता है, एजेंसी होती है तो करता है एजेंट लायबल प्रिंसिपल होता है, वो विकेरियस लायबिलिटी है, ठीक है। एम्प्लॉयर कुछ करता है, एम्प्लॉयर लायबल होता है, वो विकेरियस लायबिलिटी है। ये JIGL का कॉन्सेप्ट है, jurisprudence interpretation and general law tort का कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। The House of Lords stated that default of managing director who is the directing mind and will of the company would be attributed to him and be held for the wrong doing of the company. तो कहते हैं कि जो MD था जिसने गलत काम किया, ठीक है, जो गलत काम करने के लिए जो लायबल था, ठीक है, तो उसको हम लायबल ठहराएंगे, ना कि कंपनी को। एक MD है जो गलत काम कर रहा है, ठीक है, सारे जो गलत काम करवा रहा है कंपनी के नाम पे, तो उसको हम लायबल ठहराएंगे, ना कि हम किसको, हम कंपनी को लायबल ठहराएंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट टॉपिक क्या हमारा, टाइप्स ऑफ कंपनी का, ठीक है जी। तो टाइप्स ऑफ कंपनी में यहाँ पे कहते हैं कि देखो कंपनीज एक्ट जो है प्रोवाइड करता है काइंड्स ऑफ कंपनी के बारे में, इसको प्रमोट कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं अंडर the companies act. आप कहते हैं 3 बेसिक टाइप की कंपनीज हैं यहाँ, बिल्कुल हैं, प्राइवेट कंपनीज हैं, पब्लिक कंपनीज हैं, वन पर्सन कंपनीज हैं। वन पर्सन कंपनी भी क्या होती है बेटा, प्राइवेट कंपनी होती है, ठीक है। यानी प्राइवेट कंपनी दो तरह की हो सकती है, वन पर्सन कंपनी और दूसरा जहाँ पे मेंबर्स जो हैं कम से कम 2, मैक्सिमम 200 होते हैं, ठीक है जी। अब ये सारे टाइप्स पढ़ेंगे हम, स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे, आगे आगे चलते जाएंगे और उसको हम कवर करते जाएंगे। एंड I hope कि आपको अब तक जो है बेसिक्स है वो सब समझ आ रहे होंगे। नेक्स्ट है बेटा फॉर्मेशन के बारे में। अब देखो इसमें याद रखिएगा कंपनी इनकॉर्पोरेट करवानी है तो पहले तो फॉर्मेशन होगी कंपनी की, इतने लोग चाहिए प्राइवेट में इतने, पब्लिक में इतने, OPC में इतने। फिर जो इनकॉर्पोरेशन का प्रोसीजर है वो कहाँ कवर होता है, सेक्शन 7 में, ठीक है। 3 में क्या है, फॉर्मेशन, याद रखिएगा 3 में फॉर्मेशन है, 7 में क्या है, इनकॉर्पोरेशन है। 3 में फॉर्मेशन ऑफ कंपनी यानी कि कितने मेंबर्स वगैरह चाहिए, 7 में क्या है, इनकॉर्पोरेशन है, ठीक है। 3 में जो बात की गई है बेटा, 3 में जो बात की गई है यहाँ मेंबर्स के बारे में बात की गई है, मिनिमम मेंबर्स कितने होने चाहिए, ठीक है। उसके अलावा ऑब्जेक्ट लीगल होना चाहिए, ये ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए, लीगल। और फिर क्या है कि जो कंपनी बनाई जा सकती है, ठीक है, वो कैसे हो सकती है, limited by shares, limited by guarantee वगैरह, ठीक है। लायबिलिटी के बारे में बात की गई है, ठीक है, किस प्रकार से कंपनी बनाई जा सकती है। तीन बेसिक बातें हैं यहाँ पे। चलिए, तो कहते हैं कि कंपनी में भी form for any lawful purpose, illegal purpose के लिए कंपनी नहीं बना सकते। कंपनी क्या कुछ भी नहीं बना सकते भाई इलीगल पर्पस के लिए, ठीक है। पार्टनरशिप भी नहीं बना सकते आप।
Company may be formed for any lawful purpose, any lawful purpose by, अब बताया है मेंबर्स कितने होंगे, ठीक है। 7 or more persons where the company to be formed as a public company, 7 या 7 से ज़्यादा, कम से कम 7, यानी कि मिनिमम 7 मेंबर्स चाहिए कंपनी अगर पब्लिक है। प्राइवेट है तो कम से कम 2 चाहिए। ओपीसी है तो एक मेंबर चाहिए, एक मेंबर ही एक चाहिए, एक ही होता है वन पर्सन कंपनी, एक ही मेंबर चाहिए और एक नॉमिनी चाहिए। भी कल को मेंबर की डेथ हो गई, मेंबर इंसॉल्वेंट हो गया, इंसेन हो गया, तो फिर जो नॉमिनी है वो बिकम मेंबर, ठीक है। तो 7 or more person where the company to be formed as a public company, 2 or more person where the company to be formed as a private company, और 1 पर्सन चाहिए जहाँ पे कंपनी क्या है, वन पर्सन कंपनी है, that is to say private company. तो बिल्कुल क्लियर हो गया। पब्लिक कंपनी में कितना चाहिए कम से कम मेंबर? 7, प्राइवेट में कम से कम 2, और हाँ वन पर्सन कंपनी में ये नहीं लिखा कि 1 और मोर, यहाँ 1 ही लिखा है बस, ठीक है, यहाँ लिखा है सिर्फ 1 पर्सन, ठीक है। By subscribing their names or his name to the memorandum and complying with the requirements of this act in respect of registration. तो जो भी मेंबर्स हैं स्टार्टिंग में ये क्या करेंगे, सब्सक्राइब टू मेमोरेंडम, ठीक है, यानी जो मेंबर्स हैं, ठीक है, यानी प्राइवेट में कितने 2 मिनिमम, पब्लिक में मिनिमम 7, ओपीसी में एक ही है, प्लस नॉमिनी हम करेंगे अभी, ठीक है। ये क्या करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं टू मेमोरेंडम, ठीक है, इसको बोलेंगे क्या, subscribers to memorandum of association. और जो subscribers to memorandum of association है, इनको सेक्शन 2 क्लोज 55 के अकॉर्डिंग क्या बोला गया बेटा, मेंबर्स। यहाँ पे ध्यान दीजिए, सेक्शन 3 में कहीं मेंबर शब्द यूज नहीं किया गया। यहाँ पे तो बस ये बोला है कि कम से कम 7 पर्सन, कम से कम 2 पर्सन, कम से कम एक पर्सन, ठीक है, ये सब्सक्राइब करेंगे to the memorandum of association. यहाँ ये नहीं बोला गया कि मेंबर सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है, यहाँ बोला कि सब्सक्राइब करेंगे इतने पर्सन मेमोरेंडम को। और सेक्शन 2 क्लोज 55 जो मेंबर की डेफिनेशन है, सेक्शन 2 क्लोज 55 जो मेंबर की डेफिनेशन है, वहां ये बोला गया है कि सब्सक्राइबर्स टू मेमोरेंडम को हम क्या बोलते हैं, मेंबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है प्रोवाइडेड that. अब बात आएगी ओपीसी की सारी की सारी। अब सारी कहानी किसकी बेटा, ओपीसी की, बहुत सिंपल है, ध्यान से सुनिएगा बस। कहते हैं memorandum of one person company shall indicate the name of other person who shall in the event of subscriber's death. Subscriber death कौन है, जो सोल मेंबर है, इकलौता मेंबर है वन पर्सन कंपनी का। Death or is incapacity to contract become the member of company, ठीक है, यानी इसको सिंपल भाषा में कहें तो कहता है मेमोरेंडम में नॉमिनी का नाम भी मेंशन किया जाएगा। नॉमिनी मतलब जो कल को मेंबर जो है, सोल मेंबर है वन पर्सन कंपनी का, उसकी डेथ होती है या वो परमानेंटली इनकेपेबल हो जाता है टू एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट, तो नॉमिनी बिकम्स मेंबर। मैंने इस सारी बात को सिंपल भाषा में साथ साथ लिखा हुआ है, यानी इस पूरी लाइन का मतलब क्या है, name of the nominee to be mention in the MOA यानी मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। नॉमिनी का नाम क्या है बेटा, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में मेंशन किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अब जो सच अदर पर्सन यानी नॉमिनी जो है वो अपनी प्रायर रिटर्न कंसेंट देगा। आप नॉमिनी की कंसेंट लिए बिना, आप सामने वाले पर्सन की कंसेंट लिए बिना उसको नॉमिनी नहीं बना सकते, कॉमन सेंस भी है ये, ठीक है। तो कहते हैं कि देखो पहली बात तो सिंपल, नॉमिनी का नाम मेमोरेंडम में मेंशन किया जाएगा। दूसरी बात, नॉमिनी की प्रायर रिटर्न कंसेंट लेनी है, बिना कंसेंट लिए आप नॉमिनी नहीं बना सकते किसी को। आप ऐसा नहीं करते कि पहले मुझे नॉमिनी बना लिया और बाद में आप मेरी कंसेंट ले रहे हैं, तो पहले कंसेंट लीजिए फिर नॉमिनी बनाइए, ठीक है, सिंपल। रिटर्न कंसेंट जो है वो फाइल की जाएगी आरओसी के पास, ठीक है, at the time of incorporation of OPC along with the memorandum and articles. तो पहली बात, नॉमिनी का नाम मेंशन होगा मेमोरेंडम में, नॉमिनी की रिटर्न कंसेंट लेनी है पहले ही, प्रायर रिटर्न कंसेंट, और जो नॉमिनी की कंसेंट है वो फाइल की जाएगी विद आरओसी, ठीक है। और नॉमिनी है जिस समय मर्जी चाहे अपनी कंसेंट को विड्रॉ कर सकता है, मुझे नॉमिनी नहीं बनना अब बस, ठीक है। मान लीजिए मैं नॉमिनी हूँ, ठीक है, तो आज मैं विड्रॉ करना चाहता हूँ नॉमिनेशन, तो मैं कर सकता हूँ। उसके अलावा जो मेंबर है वो भी नॉमिनी को हटा सकता है, चेंज करके कोई और ला सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगली लाइन में लिख दिया, मेंबर जो है ओपीसी का वो भी क्या है, किसी भी समय मैं नॉमिनी को बदल सकता है, उसको नोटिस दे के कि हाँ भी हम तुम्हें बदलना चाहते हैं, ठीक है। अब ये ओपीसी के मेंबर की ड्यूटी होगी कि जब ये चेंज किया है नॉमिनी को तो आरओसी को इंटीमेट करे, ठीक है। It shall be the duty of member of OPC to intimate the company the change, if any, in the name of other person nominated by him, by indicating in the memorandum or otherwise within such time and in such manner as may be prescribed, and the company shall intimate the ROC any such change within such time and such manner as may be prescribed. बहुत सिंपल बात है। कहते हैं देखो जो मेंबर है, अब नॉमिनी बदला, ठीक है, नॉमिनी को हटा दिया गया, ठीक है, उसकी जगह नया लाया गया होगा, तो नॉमिनी को जब हटाया गया है या चेंज किया गया है तो उसका इंटीमेशन मेंबर दे देगा कंपनी को, कंपनी दे देगी आरओसी को, ठीक है। मेंबर ने इंटीमेशन किसको दे दिया, तो सोल मेंबर है उसने दिया कंपनी को, कंपनी ने किसको दे दिया, आरओसी को, ठीक है। तो चेंज इन नॉमिनी का जो इंटीमेशन है, member shall give to the OPC, OPC further to the ROC, simple. Any such change in the name of person shall not be deemed to be a alteration in memorandum. बड़ी अच्छी बात लिखी है, ध्यान रखना इसको। क्या कहते हैं, कहते हैं कि देखो नॉमिनी का नाम किसमें था, मेमोरेंडम में था, मेमोरेंडम को बदल, नॉमिनी को बदल दिया गया, नॉमिनी का नाम मेमोरेंडम में था स्टार्टिंग में, नॉमिनी चेंज हो गया, तो क्या मेमोरेंडम को बदलना पड़ेगा? कहते नहीं, ठीक है। तो नॉमिनी जब चेंज होगा तो उसके लिए हमें मेमोरेंडम को ऑल्टर करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है जी। नेक्स्ट लास्ट बात, कंपनी जो है मैंने बताया था फॉर्म की जा सकती है, लिमिटेड बाय शेयर्स हो सकती है, लिमिटेड बाय गारंटी हो सकती है, या अनलिमिटेड कंपनी हो सकती है, सिंपल। तो सेक्शन 3 का अगर हम कंक्लूजन निकालें ठीक है, सेक्शन 3 का बेटा अगर हम कंक्लूजन निकालें तो क्या है, पहली बात, एक कंपनी जो बनाई जाएगी लॉफुल पर्पस के लिए बनाई जाएगी, ठीक है, लॉफुल पर्पस के लिए बनाई जाएगी। दूसरी बात, कंपनी के जो मेंबर्स होंगे वो कितने होंगे, ठीक है, पब्लिक में 7 कम से कम, 7 या 7 से ज़्यादा, प्राइवेट में 2 या 2 से ज़्यादा, और 1 पर्सन कंपनी में 1 प्लस 1 नॉमिनी। ठीक है, ये क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे to the memorandum of association, और अदर्स जो लीगल रिक्वायरमेंट है इस चैप्टर की, सेक्शन 7 जैसे हो गया, वो सब पूरी करेंगे। फिर सारी कहानी ओपीसी की आ गई। अब कहते हैं कि देखो 1 पर्सन कंपनी में जो सोल मेंबर है, किसी इंडिविजुअल को क्या बनाएगा, नॉमिनेट करेगा एज ए नॉमिनी, कि कल को अगर इंडिविजुअल मेंबर की, सोल मेंबर की डेथ हो जाती है या वो इनकेपेबल हो जाता है to enter into the contract, तो nominee becomes member in that particular case. अब कहते हैं कि जिसको भी नॉमिनी बनाया उसका इंटीमेशन देना है आरओसी को। कैसे, कि पहले तो नॉमिनी की हमने लेनी है प्रायर रिटर्न कंसेंट, और प्रायर रिटर्न कंसेंट जो है that shall be filed with the ROC। Member चाहे जब मर्जी नॉमिनी को हटा सकता है, उसकी जगह नया ला सकता है, या नॉमिनी भी जब चाहे अपने जो कंसेंट है, रिटर्न कंसेंट है, उसको विड्रॉ कर सकता है। अब जो भी चेंज होगा नॉमिनी में, तो मेंबर जो है वो कंपनी को इंटीमेट करेगा, कंपनी जो है वो आरओसी को इंटीमेट करेगी। लास्ट बात ये लिखी कि कंपनी की टाइप्स कैसे हो सकती हैं। कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स हो सकती है, लिमिटेड बाय गारंटी हो सकती है, अनलिमिटेड कंपनी हो सकती है। I hope section 3 आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चैप्टर देखिए थोड़ा है तो टेक्निकल है, बट सारा जो बेस्ड है ये चैप्टर, ये किसके ऊपर है, based upon the company law. ठीक है, और मैं बता रहा हूँ कि खास करके जो हमारा चैप्टर है इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज का, कंपनी लॉ एंड प्रैक्टिस में, तो वो आपको पहले करना है। ठीक है, उसके बाद इस चैप्टर को आपने कवर करना है, बहुत अच्छे से समझ आएगा फिर। ठीक है ना। चलिए बेटा, नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनीज। अब कहते हैं कि कंपनीज की अगर हम क्लासिफिकेशन करें, एक तो ठीक है हमें समझ आ गया, ठीक है, कंपनियों में क्या है कि कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स हो सकती है, वो on the basis of liability है। On the basis of liability की बात करें तो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, लिमिटेड बाय गारंटी है, अनलिमिटेड कंपनी है। अब बेसिस अगर देखा जाए कौन सा इनकॉर्पोरेशन का, कंपनीज को क्लासीफाई किया जाए on the basis of incorporation, तो कंपनीज कौन से बनती है, स्टैट्यूटरी कंपनी, रजिस्टर्ड कंपनीज पहले तो। ठीक है, स्टैट्यूटरी कंपनीज क्या हैं, जिनकी जो रजिस्ट्रेशन है वो अंडर किसी सेपरेट एक्ट ऑफ पार्लियामेंट या सेपरेट एक्ट ऑफ स्टेट के तहत हुई है। जैसे कि LIC है, life insurance corporation of India, reserve bank of India है, इवन FCI की एग्जांपल ले सकते हो, NHAI की ले सकते हो। ठीक है, NHAI क्या है, national highway authority of India, FCI क्या है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। ठीक है, तो स्टैट्यूटरी कंपनीज क्या है बेटा, ऐसी कंपनीज जो स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत बनी है, जिनको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है under the special act of parliament या कोई special act of state legislature. ठीक है, the provisions of companies act 2013 do not apply to them.
ठीक है। The Companies Act 2013 provisions do not apply to such statutory companies. Examples हमने बता दी, RBI है, NHAI है, ठीक है, अपनी LIC हो गया, FCI हो गया, Food Corporation of India. Next है रजिस्टर्ड कंपनीज जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वो कंपनी जिसकी रजिस्ट्रेशन जो है हुई है as per the provisions of Companies Act, ये वाला कंपनीज एक्ट हो गया या प्रीवियस कंपनी हो गया, होती कहाँ पे? ROC के पास, ठीक है। Companies which are incorporated under the Companies Act 13 2013 और under any previous company law with ROC fall under this category, ठीक है। ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट है classification on the basis of liability. अब ये जो बात है ना, ये एक बार पहले आ गई, अब आ गई है, फिर आगे जाके फिर आएगी जब मेमोरेंडम की बात करेंगे हम, ठीक है। तो पहला क्या है कि कंपनी की अगर हम बात करें तो पहले ये देखते हैं लिमिटेड बाय शेयर्स, ये हमने बात की। लिमिटेड बाय शेयर्स में क्या है कि मेंबर की जो लिबिलिटी है वो कितनी है, जितनी अनपेड कैपिटल है ऑन the shares. मैंने एग्जांपल ली थी, जैसे 10 रुपये का शेयर है मेरे पास, एक ही शेयर है 10 रुपीज़ का, तो मैं उस पर 8 रुपये दे चुका हूँ, तो मेरी नेट लिबिलिटी कितनी रह जाती है, केवल 2 रुपये। लिबिलिटी कितनी रहेगी मेरी, 2 रुपये, ठीक है। तो कहते हैं company that has liability of its members limited by liability clause, ठीक है, जो कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिबिलिटी क्लोज होगी, ठीक है, उसमें बताया होता है if any unpaid on the shares respectively held by them. तो मेंबर की लिबिलिटी मैक्सिमम कितनी है, up to the unpaid capital on that share. मेरे पास 100 शेयर्स हैं, 10 रुपये का एक है, कितने हो गए, 1000 रुपये के। 8 रुपये मैं पर शेयर दे चुका हूँ, 800 दे चुका हूँ, तो मेरी नेट लिबिलिटी कितनी रहेगी बेटा, 200 रुपये, ठीक है। It is termed as company limited by shares. For example, a shareholder who has paid 75 on a share face value of 100, अब 100 रुपये में से 75 दे चुका हूँ, तो मैं नेट लिबिलिटी रह कितने की केवल बेटा, 25 rupees. Can be called upon to pay the balance of 25 only. Companies limited by shares are by far the most common and it may be either public or private, ठीक है। ये सही बात है कि जो मेजोरिटी कंपनीज हैं, आप मोर देन 99.99% कंपनीज आप देखोगे तो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स ही हैं, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, ठीक है। आपको क्लियर हो गया। यहाँ मेंबर की लिबिलिटी कितनी है, मैक्सिमम लिबिलिटी कितनी है, ठीक है, up to the unpaid share capital, ठीक है, ये मैक्सिमम लिबिलिटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, company limited by guarantee. Guarantee में क्या होता है बेटा, यहाँ लिबिलिटी है up to the guarantee given, up to guarantee given by member. अब इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये हमने पहले भी बात की है, ठीक है, up to given guarantee given by member. तो यहाँ पे इस बात का ध्यान रखना है कि जो ये गारंटीड अमाउंट है, गारंटी अमाउंट है, ये मेंबर से मंगवाई कब जा सकती है, only at the time of winding up.
गारंटी की अमाउंट मेंबर से मंगवाई कब जा सकती है बेटा? ये मंगवाई जा सकती है only at the time of winding up. Sir अगर गारंटी की अमाउंट केवल वाइंडिंग अप के टाइम पे मंगवाई जा सकती है तो कंपनी चलेगी कैसे? कंपनी के पास पैसा कहाँ से आएगा? पैसा आएगा बेटा बोरोड फंड से। कंपनी जो काम करेगी वो विद the borrowed funds करेगी, विद the उधार वाले पैसे करेगी। अब उधार कौन देगा कंपनी को? मेंबर दे सकते हैं, कंपनी बाहर से ले सकती है, ठीक है। तो याद रखिएगा जो गारंटी अमाउंट है ये क्या है, मंगवाई जा सकती है मेंबर से only at the time of winding up. इसमें एक पॉइंट याद रखिएगा, company limited by guarantee without share capital हो सकती है या विद शेयर कैपिटल हो सकती है। तो कंपनी अगर लिमिटेड बाय गारंटी है विद शेयर कैपिटल तो फिर कैसे होगा? जो गारंटी अमाउंट है वो तो कम मंगवाई जा सकती है only at the time of winding up, but जो शेयर कैपिटल है वो कब मंगवाई जा सकती है? जब कंपनी को रिक्वायरमेंट होगी। कंपनी जो गारंटीड अमाउंट है that can be called up only at the time of winding up, और जो शेयर्स है उसके ऊपर जो कॉल्स है कंपनी जब मर्जी मंगवा सकती है, जितनी पेंडिंग है उस हिसाब से कंपनी जब मर्जी मंगवा सकती है शेयर्स के ऊपर कॉल, ठीक है। चलिए बेटा, company that has the liability of its member limited to such amount as the members may respectively undertake by memorandum to contribute to the assets of the company in the event of being wound up, ठीक है। तो मेंबर्स क्या है, कमिट करते हैं कि हमारी इतनी गारंटेड अमाउंट है and we are liable to contribute to the assets of the company during the winding up. तो वाइंडिंग अप चल रही होगी उस समय हम कंपनी की एसेट्स में इतना का कंट्रीब्यूट करेंगे मैक्सिमम, तो ये हमारी क्या है, गारंटेड अमाउंट है। ये क्या बोलते हैं, कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, ठीक है। तो कहते हैं एक तरह से मेंबर्स जो हैं गारंटी कंपनी में क्या होते हैं, एक तरह के गारंटर होते हैं कंपनी के डेट के लिए कि हम इतना अग्री कर रहे हैं, इतनी हमारी लिबिलिटी होगी, इससे ज़्यादा हमारी लिबिलिटी नहीं होगी। तो हम जो मेंबर्स एक तरह की गारंटी दे रहे होते हैं, एक तरह की गारंटी दे रहे होते हैं कि हमारी जो गारंटी है इतनी की है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है बेटा अनलिमिटेड लिबिलिटी कंपनीज। तो यहाँ पे क्या है कि मेंबर्स की जो लिबिलिटी है वो अनलिमिटेड है। मेंबर्स जो हैं यहाँ पे क्या होते हैं, पर्सनली लायबल हो जाते हैं for the debts of company. Her member अपना प्रपोर्शन बताता है कि कंपनी की जो डेट्स हैं उसमें मेरा मतलब कंपनी की जो भी लायबिलिटी होगी मेरे उसमें 30% शेयर है, दूसरे का कहता है 40 है, तीसरे का भी 30 है। तो अब कल को लायबिलिटी निकल के आ गई 50 करोड़ रुपया, तो ये 30 40 30 के रेशो में जो मेंबर्स है तीन लायबल हो जाएंगे, ठीक है। अब हाँ, अब मान लीजिए कंपनी के जो लायबिलिटी पे करनी है उसके लिए इवन मेंबर को अपनी जो प्राइवेट एस्टेट है, पर्सनल एसेट्स हैं, वो भी बेचनी पड़ सकती हैं। तो यानी कि यहाँ पे जो मेंबर है उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड हो जाती है, एक तरह से अनलिमिटेड हो जाती है, ठीक है। कंपनी के डेट को पे करने के लिए उसको अपनी पर्सनल एसेट्स भी बेचनी पड़ सकती है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि लायबिलिटी जी अनपेड कैपिटल तक है या लायबिलिटी इतनी गारंटी तक है। तो कंपनी की लायबिलिटीज़ को पे ऑफ करने के लिए member even have to sell off their personal asset, private estate, ठीक है जी। चलिए बेटा, In this type of company members are liable for the company's debt in proportion to the respective interest in the company. तो लायबिलिटी तो उनकी जो respective portion in the company है, ठीक है, जो कमिट कर रखा है कितनी हमारी, ठीक है, ये हमारा प्रपोर्शन है, ठीक है। And their liability is unlimited, क्योंकि उनको कंपनी के डेट्स को पे करने के लिए अपनी जो प्राइवेट एस्टेट है, पर्सनल एसेट्स हैं, वो भी सेल करनी पड़ सकती हैं। Thus companies may or may not have share capital, they may either be public or private company. Company कोई भी है, बेशक वो लिमिटेड बाय शेयर्स है, लिमिटेड बाय गारंटी है या अनलिमिटेड कंपनी है, ये प्राइवेट हो सकती है या पब्लिक हो सकती है, ठीक है जी। चलिए बेटा, नेक्स्ट है अदर फॉर्म्स ऑफ कंपनी। इसमें से काफ़ी कंपनीज हमारे सिलेबस में हैं, हम पढ़ेंगे, ठीक है। आप क्या सकती है, सेक्शन 8 कंपनीज हो सकती हैं, पूरा डिटेल में है इस चैप्टर में। Non profit companies, government companies इस चैप्टर में है नहीं हमारे सिलेबस में। गवर्नमेंट कंपनीज क्या होती हैं? गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं जिसकी at least 51% paid up share capital government के पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है या स्टेट गवर्नमेंट के पास है, partly by central, partly by state, partly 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 by state government के पास है। और एक कंपनी जो गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी है, एक कंपनी जो गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी है, उसे भी क्या मानते हैं? Government company. यह है गवर्नमेंट कंपनी की डेफिनेशन जो इस सिलेबस में नहीं है। फॉरेन कंपनीज इस सिलेबस में है, इस चैप्टर में है। मैंने बताया स्टार्टिंग में फॉरेन कंपनी क्या होती है। एक कंपनी जिसकी इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर हुई है, एक कंपनी जिसकी इनकॉर्पोरेशन इंडिया के बाहर हुई है पर उसका इंडिया में प्लेस ऑफ बिजनेस है, उसे क्या बोलते हैं? Foreign company. वो प्लेस ऑफ बिजनेस हम पढ़ेंगे, फिजिकल हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक हो सकता है, अपने दम पे हो सकता है, खुद खोल रखा हो प्लेस ऑफ बिजनेस, या फिर क्या है किसी एजेंट के जरिए हो सकता है, ठीक है। और कंपनी यहाँ पे कोई ना कोई बिजनेस एक्टिविटी कंडक्ट कर रही हो। नेक्स्ट है होल्डिंग कंपनी, सब्सिडरी कंपनी, ठीक है। ये सब चैप्टर है हमारा डेफिनेशंस का कंपनियों में वहाँ कवर है। कुछ टॉपिक्स यहाँ कवर हैं, इस चैप्टर में कवर कर रखे हैं सिलेबस में ICSI ने, तो वो सब यहाँ कवर होंगे, ठीक है। होल्डिंग कंपनीज हैं, जॉइंट वेंचर कंपनीज हैं, इन्वेस्टमेंट कंपनीज हैं, ठीक है। प्रोड्यूसर कंपनीज चैप्टर में कवर है, निधि कंपनीज कवर है। गवर्नमेंट कंपनी का जो कंपनियों में चैप्टर ही अलग है बिल्कुल, ठीक है। पहले पुराने सिलेबस में SBC में हुआ करता था, NBFCs हो गया, ठीक है। तो ये सारी कंपनीज क्या हैं कि जो है अदर टाइप्स ऑफ कंपनीज हैं। तो डिपेंड करता है, ठीक है, कंपनी की जो टाइप है, ठीक है, ये डिपेंड करता है लिबिलिटी के हिसाब से। लिबिलिटी के हिसाब से देखोगे तो लिमिटेड बाय शेयर्स है, लिमिटेड बाय गारंटी है, अनलिमिटेड कंपनी है। इनकॉर्पोरेशन के हिसाब से देखोगे, ठीक है, तो उसका स्ट्रक्चर अलग हो जाता है, ठीक है। स्टैट्यूटरी कंपनीज हो जाती हैं, रजिस्टर्ड कंपनीज हो जाती हैं, इवन कि अनरजिस्टर्ड कंपनीज भी हो जाती हैं, ठीक है। जैसे फॉरेन कंपनी को जब वाइंड अप किया जाता है तो एज ए अनरजिस्टर्ड कंपनी किया जाता है। अदर फॉर्म्स में हमने देखा ये सब कुछ है, गवर्नमेंट है, फॉरेन है, होल्डिंग है, सब्सिडरी है, इन्वेस्टमेंट कंपनी है, जॉइंट वेंचर कंपनी है, निधि कंपनीज है, वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है जी।
चलिए बेटा, तो नेक्स्ट क्या है, प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन। नेक्स्ट क्या है हमारी प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन। अब देखिए प्राइवेट कंपनी की अगर हम बात करें उसमें एक चीज़ ध्यान रखना है कि मिनिमम जो पेड अप शेयर कैपिटल है वो क्या है, as may be prescribed. Private company में जो minimum paid up share capital है वो क्या है, as may be prescribed. At present कोई minimum paid up share capital prescribe नहीं की गई, तो मतलब जीरो कैपिटल से भी private company can be started. ठीक है जी। प्राइवेट कंपनी मीन्स का मतलब आप समझते ही हैं कि डेफिनेशन जो है रिस्ट्रिक्टेड है, मीनिंग यही है और कोई मीनिंग नहीं है। Means a company which has a minimum paid up share capital as may be prescribed and by its articles restrict the right to transfer its shares if any. एक सेकंड रुकिएगा, ठीक है। Except in case of one person company limits the number of members to 200। ठीक है, एक तो हो गया कि जो रिस्ट्रिक्शंस है, ठीक है, रिस्ट्रिक्शंस है शेयर्स ट्रांसफर करने पे, हमने पहले ही बात की थी। जो प्राइवेट कंपनी में क्या होता है कि शेयर्स ट्रांसफर करने पे क्या होती है, रिस्ट्रिक्शन होती है। और दूसरी बात क्या है कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स इसमें कितने हैं, 200। मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं बेटा इसमें, 200 हैं। ठीक है, मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं, 200 हैं। और इसमें याद रखिएगा कि 200 में कौन से काउंट नहीं होते, एक सेकंड रुकना, ठीक है, 200 में काउंट नहीं होते जो इस समय कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं। ठीक है, जो इस समय कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं वो 200 में काउंट नहीं होते। जो इस समय कंपनी के एम्प्लॉयज़ हैं वो 200 में काउंट नहीं होते। उसके अलावा याद रखिएगा कि जो पहले मेंबर्स भी थे कंपनी के और कंपनी के एम्प्लॉयज़ भी थे, आज केवल मेंबर्स हैं, वो भी काउंट नहीं होते। I repeat this point, जो इस समय कंपनी के मेंबर्स हैं, एम्प्लॉयज़ भी हैं, वो टोटल 200 की काउंटिंग में नहीं आएंगे। ये नहीं कि मेंबर नहीं है, मेंबर है भाई, सब कुछ राइट्स हैं उनके, बट जो मैक्सिमम लिमिट है 200 की उसमें काउंट नहीं होंगे। और दूसरी बात ये आ जाती है कि जो पहले मेंबर भी थे, एम्प्लॉयज़ भी थे, आज केवल क्या है वो मेंबर्स हैं, एम्प्लॉयज़ नहीं है, तो वो 200 की काउंटिंग में नहीं आएंगे। और जो जॉइंट मेंबर्स हैं उसको एक काउंट किया जाएगा। जैसे मान लो मेरे पास और मेरी वाइफ के पास शेयर्स हैं जॉइंटली, तो हमें एक मेंबर काउंट किया जाएगा, ना कि दो मेंबर। हमें एक as a one member count किया जाएगा, ना कि दो मेंबर के तौर पे। ठीक है। और हाँ, लास्ट चीज़ क्या है कि बिल्कुल प्रोहिबिशन है any on any invitation to public to subscribe for any securities of the company. तो प्राइवेट कंपनी पब्लिक को इन्वाइट नहीं कर सकते, बेशक वो शेयर्स हैं, डिबेंचर्स हैं, बॉन्ड्स हैं, what ever for anything. ठीक है, पब्लिक को इन्विटेशन नहीं देना हमने। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, पहला क्या है, private company means a company which has minimum paid up share capital as may be prescribed. तो मिनिमम पेड अप कैपिटल जो है वो एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड है, तो प्रिस्क्राइब कुछ किया नहीं गया अभी तक एमसीए के द्वारा बाय रूल्स, तो कल को प्रिस्क्राइब करेगी तब की बात तब देखेंगे। और इस कंपनी के आर्टिकल्स में ये तीन रिस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए, तीन ये कंडीशंस होनी चाहिए, ठीक है। पहली कंडीशन क्या है कि रिस्ट्रिक्शन होनी चाहिए on right to transfer its shares. अब दो शब्दों पे आपने फोकस करना है, एक जगह पे यहाँ पे लिखा है रिस्ट्रिक्ट्स, यहाँ लिखा है प्रोहिबिट्स। तो रिस्ट्रिक्शन होते हैं कि आप कर सकते हो बट कंडीशन है। तो प्राइवेट कंपनी के शेयर पे क्या है, ट्रांसफरेबिलिटी पे रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, अगर हैं कोई शेयर्स तो, अगर नहीं है तो फिर काहे की रिस्ट्रिक्शन if any, ठीक है। अगर शेयर्स हैं तो उनकी ट्रांसफरेबिलिटी पे रिस्ट्रिक्शंस होती है, यानी फ्रीली ट्रांसफरेबल नहीं है। आप अगर शेयर ट्रांसफर करना चाहते हो प्राइवेट कंपनी के तो जो एग्जिस्टिंग मेंबर्स हैं उनको कर सकते हो, आपस में मेंबर्स एक दूसरे को कर सकते हैं, प्रमोटर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं आपस में कर सकते हैं, फैमिली मेंबर्स को दे सकते हो, किसी क्लोज फ्रेंड्स को दे सकते हो, पब्लिक को नहीं आप बेच सकते, पब्लिकली नहीं बेच सकते, ठीक है ना। चलिए, 1% कंपनी को छोड़ के मैक्सिमम मेंबर्स कितने होंगे? 200। सर 1% कंपनी में, अरे वन मेंबर ही एक है भाई, एक मेंबर एक नॉमिनी, बात खत्म, ठीक है। नंबर ऑफ मेंबर्स 200 होंगे, not including, ये अच्छे से याद रखना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत रिलेवेंट है। 200 की काउंटिंग में कौन से मेंबर काउंट नहीं होते। पहला, जो कंपनी की एम्प्लॉयमेंट में है इस समय, यानी मैं मान लीजिए कंपनी का मेंबर भी हूँ, एम्प्लॉय भी हूँ, तो मैं 200 की काउंटिंग में नहीं आऊँगा। दूसरा, वो लोग जो पहले कंपनी के एम्प्लॉयमेंट में थे, मेंबर्स भी थे, बट आज केवल क्या है, वो मेंबर्स हैं, उनकी जो एम्प्लॉयमेंट है that has ceased, employment खत्म हो चुकी है, केवल मेंबरशिप है, तो वो भी 200 की काउंटिंग में नहीं आएंगे। पहला, जो समय एम्प्लॉयज़ भी हैं मेंबर भी हैं, वो नहीं काउंट होंगे। पहला। दूसरा, जो पहले मेंबर थे एम्प्लॉयज़ थे, आज केवल मेंबर्स हैं, वो नहीं काउंट होंगे। तीसरा, जो लोग where two or more persons held one or more shares in a company, यानी जिनके पास ज्वाइंट ऑनरशिप है उसे वन मेंबर काउंट किया जाएगा। Jointly they shall for the purpose of this definition be treated as a single member. तो ज्वाइंट ऑनरशिप वाले को एक मेंबर के तौर पे काउंट किया जाएगा। लास्ट, प्रोहिबिशन है on any invitation to public to subscribe for any securities of the company. तो पब्लिक को इन्वाइट नहीं कर सकते, आइए हमारी कंपनी के सिक्योरिटीज को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो ऐसे इन्विटेशन पे प्रोहिबिशन है। नेक्स्ट आइए, provided that where two or more persons held one or more shares in a company jointly they shall for the purposes of this definition be treated as a single member। तो कहते हैं कि ये हो गया, चलो जहाँ पे दो या दो से ज़्यादा लोगों के पास शेयर्स हैं उसे एक मेंबर के तौर पे काउंट किया जाएगा। फिर कहते हैं कि प्राइवेट कंपनी में issue debentures to any number of persons, the only condition being that an invitation to public to subscribe for debenture is prohibited. ये थोड़ा ध्यान रखना। कहते हैं कि देखो जो शेयर्स हैं, ठीक है, शेयर्स हैं वो उसकी लिमिट है कि कंपनी के जो मेंबर्स हैं वो 200 हो सकते हैं, डिबेंचर होल्डर की कोई लिमिट नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मेंबर की प्राइवेट कंपनी में अगर हम ध्यान रखना चाहें, मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हो सकते हैं? 200, ठीक है। But maximum number of debenture holder कितने हो सकते हैं? No limit. ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना।
ठीक है जी। तो इसमें ध्यान रखना है आपने, मेंबर्स की लिमिट 200 है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते, ठीक है। और जो डिबेंचर होल्डर्स हैं वो क्या हैं, उनकी कोई लिमिट नहीं है बेटा। तो प्राइवेट कंपनी की डेफिनेशन आपको क्लियर है। Private mean company means a company having minimum paid up share capital as may be prescribed and having these three conditions in its articles. पहली condition, restrictions on transferability of any shares, ठीक है, if any. और दूसरी बात क्या है कि prohibition on invitation to the public to subscribe its securities. Third क्या है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स 200, 200 में कौन से काउंट नहीं होंगे, जो प्रेजेंट एम्प्लॉयज़ हैं, जो पास्ट एम्प्लॉयज़ और मेंबर्स थे, आज केवल मेंबर्स हैं, और ज्वाइंट को हम एक काउंट करेंगे, ठीक है जी। चलिए अब करेक्टरिस्टिक्स क्या है, अब जो डेफिनेशन है इसी में से ही मेजोरिटी करेक्टरिस्टिक्स निकलेंगे। पहली बात मेंबर। अब आप प्राइवेट कंपनी स्टार्ट करना चाहते हो तो सेक्शन 3 हमने फॉर्मेशन ऑफ कंपनी वाला पढ़ा। तो प्राइवेट कंपनी में क्या आता है कि कम से कम मेंबर कितने चाहिए बेटा, 2। तो कम से कम 2 मेंबर चाहिए प्राइवेट कंपनी को स्टार्ट करने के लिए। To start a company minimum number of 2 members is required and a maximum number of 200 members as per the provisions of Companies Act 2013। तो कंपनी स्टार्ट करने के लिए जो मेंबर्स चाहिए बेटा वो कम से कम कितने चाहिए, 2, ठीक है। मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, 200 as per the provisions of Companies Act 2013। दूसरा लिमिटेड लायबिलिटी है। देखो अब ये डिपेंड करेगा टाइप ऑफ कंपनी पे। अगर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो मेंबर की लायबिलिटी कितनी है, up to unpaid share capital. अगर कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है तो मेंबर की लायबिलिटी कितनी होगी, up to the guarantee given by the member, but only at the time of winding up होगी। हमने पढ़ा था कि मेंबर जो लायबल होता है वो लायबल होता है to contribute to the assets of the company only at the time of winding up, ठीक है। और हाँ, कंपनी अगर अनलिमिटेड है, अगर कंपनी अनलिमिटेड है, ठीक है, तो वहाँ मेंबर की लायबिलिटी क्या हो जाती है, अनलिमिटेड। बट पूछा ही क्या है ऊपर, ठीक है, कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के फीचर्स क्या हैं। तो यहाँ साफ साफ कहना है कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो मेंबर की लायबिलिटी लिमिटेड होगी, ठीक है। फिर कहते हैं परपेचुअल सक्सेशन। ये तो हर कंपनी की केस में, कंपनी कोई भी है यहाँ पे, ठीक है, वन पर्सन कंपनी है, प्राइवेट है, पब्लिक है, ठीक है, लिमिटेड बाय गारंटी है या लिमिटेड बाय शेयर्स है या अनलिमिटेड कंपनी है, तो कंपनी की परपेचुअल सक्सेशन तो है, यानी कि मेंबर की डेथ, मेंबर की इंसेनिटी जो है, मेंबर का आना जाना, ठीक है, एडमिशन मेंबर का, एक्सपल्शन या cessation of membership, it does not affect the continuity of a company. तो मेंबर का आना जाना कंपनी की कॉन्टिन्यूटी को अफेक्ट नहीं करता, कंपनी की जो एग्जिस्टेंस है उसको अफेक्ट नहीं करता। The company keeps on existing in the eyes of law even in case of death, insolvency, the bankruptcy of any of its members. This leads to the perpetual succession of company. Company की बेटा यहाँ पे क्या है, परपेचुअल सक्सेशन है, मेंबर का आना जाना कंपनी की कॉन्टिन्यूटी को अफेक्ट नहीं करता।
The life of the company keeps on existing forever, ठीक है। तो कंपनी देखो हम बात कर चुके हैं बार बार, कंपनी का जो बर्थ है यानी इनकॉर्पोरेशन, कंपनी का जो डेथ है यानी डिसोल्यूशन, ये दोनों ही क्या है, बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ। तो लॉ के तहत ही कंपनी पैदा होती है, लॉ के तहत ही कंपनी मरती है, ठीक है। नेक्स्ट है इंडेक्स ऑफ मेंबर। अब देखो इंडेक्स ऑफ मेंबर्स क्या है कि कंपनी के जो मेंबर्स होते हैं उसका एक इंडेक्स मेंटेन करना होता है, मतलब कि कौन से पेज नंबर पे, ठीक है, कौन से मेंबर का नाम है, डिटेल है ऐसे। आप कहते हैं कि देखो इंडेक्स मेंटेन करना केवल तभी जरूरी होता है जब मेंबर की संख्या कम से कम कितनी हो, 50 हो, ठीक है। अब प्राइवेट कंपनी में कहते हैं कि आमतौर पे जो संख्या होती है वो 50 से कम ही होती है, तो इंडेक्स मेंटेन करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ठीक है। तो बस हाँ, लॉ में तो ये लिखा है कि हाँ कि अगर 50 या 50 से ज़्यादा है मेंबर की संख्या तो इंडेक्स मेंटेन करना है। पब्लिक कंपनी में यूजुअली होती है ज़्यादा 50 से, तो वहाँ मेंटेन करना है। Let us suppose कि पब्लिक कंपनी में कम है, 50 से कम है, तो फिर वहाँ भी नहीं करना, ठीक है। आप सिंपल याद रखिए कि इंडेक्स मेंटेन करना मैंडेटरी होता है, अगर 50 या 50 से ज़्यादा मेंबर है, कम है तो नहीं मेंटेन करना, ठीक है। Private company has a privilege over the public company as they don't have to keep an index of members since number of members is less than 50 generally आमतौर पे 50 से कम होते हैं, ये तो सही बात है, बट let us suppose 50 से ज़्यादा है। वैसे देखो कॉमन सेंस ये है, अगर इतने ज़्यादा मेंबर इकट्ठे करने हैं प्राइवेट कंपनी को तो फिर वो प्राइवेट नहीं बनाएंगे, पब्लिक ही बना लेंगे, ठीक है। In these companies, whereas the public company is required to maintain an index of its members, as generally such companies have the number of members in hundreds and thousands. ये बिल्कुल पब्लिक कंपनीज जो होती है, खास करके जो लिस्टेड कंपनीज होती हैं, उनके तो फिर मेंबर्स ही बहुत होते हैं। In short, maintenance of index is not necessary जहाँ पे number of members less than 50 है, ठीक है। आप मेन फोकस इस लाइन पे कीजिए, बाकी सब भूल जाइए, ठीक है। इतना याद रखिए कि मेंबर जहाँ पे 50 से कम है तो इंडेक्स ऑफ मेंबर मेंटेन नहीं करना, 50 से ज़्यादा है इंडेक्स ऑफ मेंबर मेंटेन करना होता है, ठीक है। चलिए, और प्राइवेट कंपनी में आमतौर पे 50 से कम ही होते हैं, तो इंडेक्स मेंटेन करने की रिक्वायरमेंट ज़्यादातर नहीं होती। नंबर ऑफ डायरेक्टर्स, देखो ये बात है 149 की, सेक्शन 149 है, तो वहाँ पे कहते हैं कि देखो 1% कंपनी में कम से कम एक, प्राइवेट में 2, पब्लिक में 3। 1% कंपनी में कम से कम एक डायरेक्टर चाहिए, प्राइवेट में 2 चाहिए, पब्लिक में कम से कम 3 चाहिए होते हैं। और मैं आपकी नॉलेज बढ़ा दूँ, इसी सेक्शन में ये भी लिखा है कि मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, 15। 15 के बियॉन्ड क्या चाहिए, स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए होता है। 15 के बियॉन्ड क्या चाहिए, स्पेशल रेजोल्यूशन। तो प्राइवेट कंपनी में पब्लिक के कंपेरेटिवली देखा जाए तो 2 चाहिए, पब्लिक में 3 चाहिए होते हैं बस। When it comes to directors, a private company needs to have only 2 directors, ठीक है। With the existence of 2 directors, a private company can come into existence and can start with its operation. तो 2 ही डायरेक्टर से काम चल जाता है। आमतौर पे यही होता है कि 2 मेंबर होते हैं, प्राइवेट कंपनी फॉर्म करते हैं, और वही 2 मेंबर क्या बन जाते हैं, डायरेक्टर बन जाते हैं, चल भी प्राइवेट कंपनी चलनी शुरू, ठीक है। पेड अप शेयर कैपिटल, ये हमने बात की थी डेफिनेशन में ही कि private company means a company having minimum paid up share capital as may be prescribed आज की तारीख में nothing has been prescribed with regard to private company. तो आज की तारीख में private company can be started with the zero capital, simple. There is no minimum paid up capital, minimum capital requirement. Prospectus, देखो प्रोस्पेक्टस तो तब इशू करना होता है कि जब हम पब्लिक को शेयर्स इशू कर रहे हैं। प्राइवेट कंपनी तो इनवाइट ही नहीं कर सकती पब्लिक को टू सब्सक्राइब it's securities. तो private company can not invite the public to subscribe its securities. तो प्रोस्पेक्टस को इशू करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो प्रोस्पेक्टस को इशू करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता in case of private companies, ठीक है। तो प्रोस्पेक्टस का यहाँ पे कोई इशू नहीं है। प्रोस्पेक्टस क्या एक detail statement of company affairs है जो इशू की जाती है by company for this public, ठीक है। तो पब्लिक इशू लेके आना है तब ये इशू किया जाता है। However in case of private limited company, तो यहाँ पे तो सवाल ही पैदा नहीं होता क्योंकि पब्लिक को तो ये इन्वाइट कर ही नहीं सकते कि आइए हमारी कंपनी में लगाइए। तो यहाँ पे प्रोस्पेक्टस इशू करने का कोई सवाल पैदा होता ही नहीं है। मिनिमम सब्सक्रिप्शन, देखो ये क्या होता है, जब कंपनी पब्लिक इशू लेके आती है, ठीक है, तो प्रोस्पेक्टस में मेंशन किया जाता है कि कम से कम इतनी एप्लीकेशंस आएंगी तो ही इशू कामयाब माना जाएगा, नहीं अदरवाइज जो भी एप्लीकेशन आई है सब वापस कर देंगे, रिटर्न कर देंगे, रिफंड कर देंगे। अब प्राइवेट कंपनी में तो पब्लिक कोई इशू आता ही नहीं है, ला ही नहीं सकती, प्रोहिबिशन है, ठीक है। तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन वाली रिक्वायरमेंट भी यहाँ अप्लाई नहीं होती। In case of private limited company, shares can be allotted without receiving the amount of such minimum subscription, since such amount is required to be stated in the prospectus which is not applicable and required in case of private companies, ठीक है। तो यानी कि प्रोस्पेक्टस तो यहाँ इशू ही नहीं करना, तो फिर हमने मिनिमम सब्सक्रिप्शन की बात ही क्या करनी है, ठीक है। नेम की बात करें तो कंपनी के नाम के पीछे क्या आता है, प्राइवेट लिमिटेड। जैसे XYZ है तो XYZ private limited नाम के पीछे आ जाएगा, ठीक है। It is mandatory for all the private companies to use the word private limited after its name. तो आप समझ के बेसिक बातें हैं बेटा, बेसिक, बिल्कुल बेसिक बातें हैं। पहला मेंबर, मेंबर यहाँ पे क्या है, दो से ही काम चल जाएगा, मैक्सिमम हमें पता है 200 हो सकते हैं, ठीक है। लिमिटेड लिबिलिटी है, क्योंकि बात किसकी हो रही है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की। परपेचुअल सक्सेशन, मेंबर आएंगे जाएंगे, कंपनी चलती रहेगी। इंडेक्स ऑफ मेंबर केवल तभी मेंटेन करना जब 50 या 50 से ज़्यादा मेंबर की संख्या है। नंबर ऑफ डायरेक्टर 2 हैं, 2 से ही चल जाएगा। पेड अप कैपिटल, ठीक है, इसमें कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है minimum paid up share capital की, प्रोस्पेक्टस की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि पब्लिक इशू लेके नहीं आना, ठीक है, पब्लिक इशू लेके नहीं आना, प्रोस्पेक्टस इशू नहीं करना, तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन की अमाउंट मेंशन करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है प्रोस्पेक्टस में। नेम, नाम के एंड में क्या आएगा, प्राइवेट लिमिटेड। I hope ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा होगा आपको। चलिए बेटा नेक्स्ट क्या है हमारा, पब्लिक कंपनी।
प्राइवेट कंपनी जो नहीं है उसे क्या बोलेंगे हम? पब्लिक कंपनी, ठीक है। जो कंपनी प्राइवेट नहीं है, यानी कि जो सेक्शन 2 क्लोज 68 पीछे हमने डेफिनेशन पढ़ी प्राइवेट कंपनी की, तो क्या था? आर्टिकल में 3 कंडीशंस होनी चाहिए, restrictions on transferability of share, maximum member 200, और थर्ड था prohibition on invitation to public to subscribe its securities. उसमें से एक भी कंडीशन टूटी, उसमें से एक भी कंडीशन वायलेट हुई तो कंपनी प्राइवेट नहीं रह जाती, that becomes a public company under section 2 clause 71, ठीक है। तो प्राइवेट कंपनी या सॉरी पब्लिक कंपनी याद रखना, means a company which is not a private company, जो प्राइवेट नहीं है वो पब्लिक है, और एंड साथ में minimum paid up share capital कितनी होगी, एज मे बी प्रेस्क्राइब्ड। आज की तारीख में कोई भी minimum paid up share capital prescribe नहीं की गई पब्लिक कंपनी के लिए बेटा। आज की तारीख में, I repeat, public company के लिए आज की तारीख में कोई भी minimum paid up share capital prescribe नहीं की गई, तो इसलिए public company can be started with the zero capital. तो पब्लिक कंपनी जीरो कैपिटल से स्टार्ट की जा सकती है। फिर कहते हैं कि देखिए एक पब्लिक कंपनी है, एक प्राइवेट कंपनी है, ठीक है। अब ये प्राइवेट कंपनी क्या है? इस कंपनी की सब्सिडरी कंपनी है। अब कहते हैं कि एक प्राइवेट कंपनी जो सब्सिडरी है पब्लिक कंपनी की, तो इस प्राइवेट कंपनी को भी क्या मान लिया जाएगा? Public company. तो पब्लिक कंपनी की सभी प्रोविजन इस प्राइवेट कंपनी में अप्लाई हो जाएंगी। तो एक प्राइवेट कंपनी जो पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी कंपनी है, सेक्शन 2 क्लोज 87 में बता रखा है सब्सिडरी क्या होती है, यानी पब्लिक कंपनी के पास प्राइवेट कंपनी के more than half voting power है, या फिर क्या है कि पब्लिक कंपनी प्राइवेट कंपनी के डायरेक्टर्स को, कंपोजिशन ऑफ डायरेक्टर्स को कंट्रोल करती है। कंपोजिशन ऑफ डायरेक्टर्स को कंट्रोल करने का मतलब क्या है? मेजोरिटी ऑफ the directors को अपॉइंट करने की या रिमूव करने की पावर इस कंपनी के पास है। तो यानी कि एक प्राइवेट कंपनी जो पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है उसे भी क्या मान लेते हैं हम? Public company. Public company के सभी प्रोविजन इस प्राइवेट कंपनी पे अप्लाई हो जाती हैं, ठीक है बेटा। चलिए कहते हैं provided that a company which is a subsidiary of a company not being a private company shall be deemed to be a public company for the purposes of this act, even where such subsidiary company continues to be a private company in its articles. बेशक ये प्राइवेट कंपनी अपने आर्टिकल्स में एक प्राइवेट कंपनी ही है, पर पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी होने के कारण इस प्राइवेट कंपनी को क्या होता है, सारी की सारी पब्लिक कंपनी के प्रोविजंस अप्लाई हो जाते हैं, ठीक है। हाँ, ये सेक्शन 8 कंपनी में कहते हैं कि जो पेड अप शेयर कैपिटल की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, minimum paid up share capital की। प्राइवेट कंपनी में पब्लिक कंपनी में क्या पड़ा कि minimum paid up share capital कितनी होगी, एज मे बी प्रेस्क्राइब्ड। अभी तक प्रेस्क्राइब तो कुछ किया नहीं गया, तो प्राइवेट कंपनी या पब्लिक कंपनी आज के टाइम में जीरो कैपिटल से स्टार्ट की जा सकती है। बट ये भी तो हो सकता है कि कल को एमसीए प्रिस्क्राइब कर दे minimum paid up share capital. तो कल को एमसीए ने अगर minimum paid up share capital बेटा प्रिस्क्राइब कर दी तो फिर तो चाहिए हमें। मान लो कल को एमसीए ने कह दिया कि 5 लाख पेड अप कैपिटल होनी चाहिए प्राइवेट कंपनी की, 10 लाख होनी चाहिए पब्लिक की, तो चाहिए होगी फिर। बट आज की तारीख में भी ऐसा कुछ प्रिस्क्राइब कर नहीं रखा, कल को कर दिया तो होनी पड़ेगी। बट सेक्शन 8 कंपनी को कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। सेक्शन 8 कंपनी क्या है? नॉन प्रॉफिट कंपनी, जो पढ़ना है हमने इस चैप्टर में।
तो सेक्शन 8 कंपनी है, नॉन प्रॉफिट कंपनी, उसको कोई minimum paid up share capital की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है बेटा। नेक्स्ट है पब्लिक कंपनी के क्या करेक्टरिस्टिक्स है। अभी हमने बात की कि प्राइवेट कंपनी को कम से कम कितने डायरेक्टर्स चाहिए, 2, पब्लिक को कितने चाहिए, 3, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं कोई भी कंपनी है, 1 person company, private company, public company, maximum कितने हो सकते हैं, 15, 15 के बियॉन्ड क्या चाहिए, स्पेशल रेजोल्यूशन। ठीक है, तो बोर्ड की बात कर रहे हैं, मिनिमम कितने होंगे, 3, मैक्सिमम कितने होंगे, 15। लिबिलिटी लिमिटेड है, ठीक है, डिपेंड करेगा टाइप ऑफ कंपनी पे, वही बात। ठीक है, share holder liability for losses of company is limited to the share contribution. अगर लिमिटेड बाय शेयर्स है कंपनी तो जितना अनपेड शेयर कैपिटल है उतनी लिबिलिटी है। ठीक है, तो क्योंकि ये सेपरेट लीगल एंटिटी है। नंबर ऑफ मेंबर्स हमें पता ही है, कम से कम मेंबर्स कितने हैं। सेक्शन 3 जो पढ़ा था हमने अभी फॉर्मेशन ऑफ कंपनी, वहाँ क्या बताया था कि प्राइवेट कंपनी में 2 कम से कम, पब्लिक में कम से कम 7। तो पब्लिक कंपनी में कम से कम मेंबर 7 होंगे, मैक्सिमम की कोई लिमिट बेटा नहीं होती। ठीक है, तो मिनिमम नंबर्स कितने हैं, 7, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, सिंपल। ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स आपको पता ही है कि प्राइवेट कंपनी में क्या था, आर्टिकल में बाकायदा कंडीशन डालनी होती है कि रिस्ट्रिक्शंस हैं on transferability of shares. But public company में जो शेयर्स होते हैं बेटा, पब्लिक कंपनी के जो शेयर्स होते हैं that are freely transferable. ठीक है, नेक्स्ट है परपेचुअल सक्सेशन, सेम वही वर्डिंग कि कंपनी जो है, ठीक है, एक सेपरेट एंटिटी है, इसके मेंबर्स जो हैं आएंगे जाएंगे, कंपनी चलती रहेगी, तो मेंबर की इंसॉल्वेंसी, डेथ वगैरह कंपनी की जो कॉन्टिन्यूटी है उसको अफेक्ट नहीं करती, सिंपल। डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट, देखो प्राइवेट कंपनी के कंपैरेटिवली डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती हैं पब्लिक कंपनीज की। प्राइवेट कंपनीज के कंपैरेटिवली पब्लिक कंपनी की जो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स हैं वो ज़्यादा होती हैं। और खास करके let us suppose अगर पब्लिक कंपनी लिस्टेड है फिर तो बहुत ही ज़्यादा हो जाती है, फिर तो सेबी की गाइडलाइंस आ जाती हैं। कोई भी कंपनी जो लिस्टेड है या लिस्ट होना चाहती है तो वहाँ फिर सेबी के रेगुलेशन साथ में चलते आते हैं, वो भी अप्लाई हो जाते हैं साथ में। ठीक है, अनलिस्टेड कंपनी में तो खाली कंपनी लॉ अप्लाई हो रहा है, अनलिस्टेड कंपनी पे तो खाली कंपनी लॉ अप्लाई हो रहा है, बट कंपनी अगर मान लीजिए लिस्टेड है तो साथ में सिक्योरिटी लॉ भी अप्लाई हो जाता है वहाँ पे, सेबी लॉ भी। ठीक है, तो public limited companies are strictly regulated and are required by law to publish their complete financial statements annually. This ensures that they reveal their true financial position to their owners and to potential investors so that they can determine the true worth of its shares. बिल्कुल सही बात है। देखो ये जो होता है काफ़ी ज़्यादा स्क्रूटनी पे होता है, सिक्योरिटी लॉ सेबी लॉ देख रहा होता है, एमसीए की निगाह तो होती होती है हर कंपनी पे, ठीक है, साथ में सेबी बहुत सख्ती से काम करता है। पब्लिक लिमिटेड कंपनीज जो हैं, कंपनीज हैं वो बहुत स्ट्रिक्टली रेगुलेटेड होती हैं और उनको पूरे अपनी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, एनुअल रिटर्न है, वो एनुअली फाइल करनी होती है, जिससे उनकी जो ट्रू फाइनेंशियल पोजीशंस है इन्वेस्टर्स तक पहुंचती है, तो इन्वेस्टर्स जो है एक तरह से इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है अनलिमिटेड एक्सेस टू कैपिटल। अब प्राइवेट कंपनी के ऊपर तो रिस्ट्रिक्शन है, उनके शेयर्स फ्रीली ट्रांसफरेबल नहीं है, तो पब्लिक तो इन्वेस्ट कर नहीं सकती, बट पब्लिक कंपनी तो जिसको मर्जी इशू करे कोई दिक्कत नहीं है। पब्लिक कंपनी आईपीओ लेके आए, इनिशियल पब्लिक ऑफर, एफपीओ लेके आए, फर्दर पब्लिक ऑफर, जिसको मर्जी शेयर्स इशू करे, डिबेंचर्स इशू करे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो public limited companies enjoy an increase ability to raise capital since they can issue shares to public through stock market. They can also raise additional capital by issuing debentures and bonds through the same market from the public. तो कंपनी जो है पब्लिक कंपनीज हैं, ठीक है, तो वो पब्लिक को शेयर इशू कर सकती हैं। मैं बता दूं, कोई भी कंपनी जो शेयर इशू करती है पब्लिक को, उसको लिस्ट होना पड़ता है, तो फिर वहाँ पे सेबी के लॉ भी लग जाते हैं। ठीक है, the same market for public debentures and bonds are in the form of secured or unsecured debts issued to the company on the strength of its integrity and financial performance by general public or its member. बिल्कुल जैसे कंपनी की इंटेग्रिटी मार्केट में बनती है, कंपनी की क्रेडिबिलिटी, इंटेग्रिटी मार्केट में स्टेबल होती है, स्टेबलाइज होती है, तो उस हिसाब से इन्वेस्टर्स भी कंपनी पे ट्रस्ट करता है, एक फेथ बिल्डअप होता है, तो इन्वेस्टर भी क्या है कि कंपनी में पैसा लगाना शुरू कर देता है। ठीक है बेटा, तो इस पार्ट में इतना ही है। नेक्स्ट पार्ट में क्या है कि हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे ओपीसी का है। ठीक है, तो ध्यान रखना है कि चैप्टर को अच्छे से करना है। और हाँ, मैं बार बार एक चीज़ को कहता आ रहा हूँ कि पहले आपका जो इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनीज का चैप्टर है अंडर कंपनी लॉ सेक्शन 3 से लेकर 22, वो चैप्टर हो चुका होना चाहिए, उसके बाद ही आपने ये चैप्टर स्टार्ट करना है। I hope आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ आ रहे होंगे। और हाँ, सॉरी अगर आपको कहीं जगह लगता होगा कि थोड़ा सा फास्ट चल रहा है, उसका रीज़न सिंपल ही है बेटा, क्योंकि ये जो टॉपिक्स हैं बीच में, ये सारे टॉपिक बेसिक्स हैं जो कंपनी लॉ के स्टार्टिंग में ही कवर हो जाते हैं। ठीक है, तो उसको पहले मैं बार बार बोल रहा हूँ, जो कंपनी लॉ बेस्ड है काफ़ी टॉपिक्स, उसको पहले कंपनी लॉ वाला टॉपिक कवर कीजिए, फिर यहाँ पे आइए कि वहाँ पूरा डिटेल में है, यहाँ तो फिर भी थोड़ा समराइज टाइप है, वहाँ बहुत डिटेल में है, क्योंकि वहाँ अगर आप डिटेल में पहले करते हैं तो आपको यहाँ से पढ़ना बहुत आसान हो जाता है, तो इसलिए इस बात का आपने ध्यान रखना है। ठीक है बेटा, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.